तो पावर क्यूरी की अगली क्लास में हम बात कर रहे हैं नंबर फॉर्मेटिंग, नंबर फंक्शंस के, नंबर फॉर्मूले। अरे नंबर फॉर्मूले पहले बता दूं, Excel के फॉर्मूले नहीं है, ये पावर क्यूरी के फॉर्मूले है जो कि पावर क्यूरी Excel और पावर बीआई दोनों को सपोर्ट करता है। तो क्या जानते हैं, क्या पढ़ेंगे इसके साथ है। तो मेरे पास देखिए छोटा सा data बनाया ताकि आपको इफेक्ट जल्दी समझ में आए। नेम है, क्वांटिटी है, एमआरपी है एंड हमारा टोटल। अब सबसे पहले तो मुझे इसमें is even और is odd का फॉर्मूला लगाना है। तो हम यहाँ ट्रांसफॉर्म में आते, इसमें ऐड कॉलम में आते हैं, कस्टम में आते हैं और कस्टम में आने के बाद यहाँ हम यहाँ पे लिखते हैं इवन के लिए हम शॉर्ट फॉर्म डाल दिए और यहाँ पे हम सिंपल सा लिखेंगे नंबर। या देखिए नंबर से रिलेटेड सारे फॉर्मूले आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। जी हाँ, ये फॉर्मूले वो है जो कि नंबर से रिलेटेड है और जो फॉर्मूले हम काम कर सकते हैं इन फॉर्मूले के बारे में हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो is even फॉर्मूले को हमने सेलेक्ट किया और ब्रैकेट में मुझे मान लीजिए क्वांटिटी को चेक करना है कि इवन है या नहीं है। ओके किया, आप देखिए ट्रू आ गया क्योंकि सारे क्वांटिटी इवन ही है, ऑड कोई है ही नहीं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ऑड का, तो जहां हमने is even लगाया है उसी के जगह पे हमें is odd formula लगा के जैसी एंटर प्रेस करेंगे देखिए फॉल्स आ गया क्योंकि ये सारे ऑड है। ये हमारा फॉर्मूला नॉर्मल है ए is even का। अब बात करते हैं कन्वर्जेंस की। जैसे कि ये हमारे पास नंबर्स हैं जो कि डेसिमल में है, मैं इसको डेसिमल से कन्वर्ट करना चाहता हूँ, डेसिमल को हटा के नॉर्मल मतलब राउंड करना चाहता हूँ। तो ऑलरेडी मेरे पास राउंड का फॉर्मूला तो था, लेकिन राउंड के जगह पे हम कुछ और भी लगा सकते हैं जैसे कि इंट। तो यहाँ पे अब Excel में भी इंट फॉर्मूला क्या करता है, डेसिमल को रिमूव करता है, तो यहाँ भी इंट लगा सकते हैं। बट यहाँ इंट के कई सारे फॉर्म हैं, जैसे कि इंट आपके इंट 8 होगा सबसे पहले, इंट 8 फॉर्म, और इसके अंदर ब्रैकेट में मान लीजिए मैंने एमआरपी डाल के ओके कर दिया एंड ओके, तो ये आपका इंट देखिए कन्वर्ट कर गया। अब इंट 8 के बाद हमारा आता है इंट 16, ये बिट के ऊपर होता है, 8 बिट 16 बिट, ये देखिए हमारा 16 का फॉर्मूला है। उसके बाद ये हमारा इंट 32। तो फाइनली आपको जब लगाना होगा तो 32 लगाइएगा, 64 भी लगा सकते हैं। तो हाईएस्ट पहले के तक तो 2013 तक तो 62 ही बिट होता था, बट 64 बिट आ गया। बेसिकली क्यों? क्योंकि ये चीज़ें हमारा जो नंबर की जो कैपेसिटी होती है वो उस पर डिपेंड करता है आपका इंट का फॉर्मूला। इंट का फॉर्मूला, इंट के हमने तीन फॉर्मूले आपके साथ बात किए। तीन फॉर्मूले में हमने क्या बताया आपको कि तीन फॉर्मूले में हम किस तरह से उसको कन्वर्ट करते हैं। जी हाँ, कन्वर्ट करते हैं। अब बात करते हैं इसमें नंबर टू टेक्स्ट। अब जैसे मान लीजिए कि कभी कभी हमें मैचिंग करने में प्रॉब्लम होती है, कहीं पे टेक्स्ट वैल्यू है कहीं पे नंबर वैल्यू, तो नंबर को टेक्स्ट में कैसे कन्वर्ट करेंगे? टेक्स्ट फॉर्मेट में, ऐसा नहीं कि 54 को 54 लिखा हुआ आएगा, नहीं, 54 को टेक्स्ट फॉर्मेट में कन्वर्ट कर देगा। तो NT के नाम से हमने नया कॉलम बनाया और मैं यहाँ लिखता हूँ नंबर फ्रॉम टेक्स्ट, नंबर। अब यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं या टाइप भी कर सकते हैं, नंबर फ्रॉम टेक्स्ट, और ब्रैकेट में हमने मान लीजिए अपनी क्वांटिटी डाल के ओके कर दी। तो आप यहाँ देखेंगे कि नंबर फ्रॉम टेक्स्ट, ये ऑलरेडी नंबर फ्रॉम टेक्स्ट में एरर आ रहा है। एरर क्या आ रहा है यहाँ पे देखिए, we can not convert the value 54 type as a text, ये कन्वर्ट नहीं कर सका नंबर फ्रॉम टेक्स्ट। अब इसका रीजन है कि ऑलरेडी ये नंबर में है, इस कारण से, तो सॉरी नंबर फ्रॉम टेक्स्ट का काम होता है टेक्स्ट से नंबर में कन्वर्ट करना। जी हाँ, मैं गलत बोल गया, नंबर फ्रॉम टेक्स्ट जो होता है उसके लिए। लेकिन इसमें एक चीज और भी है, नंबर टू टेक्स्ट। जी हाँ, नंबर टू टेक्स्ट हमें लगाना था, नंबर टू टेक्स्ट ना कि फ्रॉम टेक्स्ट। तो हम नंबर फ्रॉम को हटा के हम यहाँ पे टू टेक्स्ट करके एंटर प्रेस कर, सॉरी यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा, ऐसे लिखने से नहीं होगा, नंबर टू टेक्स्ट। अब यहाँ पे हम एंटर प्रेस करेंगे तो शायद हमारा रिजल्ट आएगा। अब देखिए सिंपल सा, ये देखिए टेक्स्ट फॉर्मेट में आ गया। जी हाँ, इसने नंबर जो क्वांटिटी फॉर्मेट में था और नंबर में था, इसने टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया। तो फिर नंबर फ्रॉम टेक्स्ट और बाकी फॉर्मूले का क्या यूज है? उसका यूज होता है कि इस टेक्स्ट वाली वैल्यू को वापस नंबर में कन्वर्ट करना। जी हाँ, अब कस्टम में हम यहाँ पे करते हैं TN करते हैं TN text to number. अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ, कई सारे फॉर्मूले हैं। सबसे पहले फॉर्मूला आपका है नंबर फ्रॉम, यहाँ पे नंबर फॉर्म, और इसके अंदर हमने इस एंट्री को डाला एंड ओके कर दिया। तो देखिए ये नंबर आपका टेक्स्ट हो गया। तो नंबर फ्रॉम टेक्स्ट एक फॉर्म नंबर फॉर्म आ गया जो कि टेक्स्ट से नंबर में कन्वर्ट करता है। उसके बाद यहाँ पे फ्रॉम टेक्स्ट भी है। अगर मैं यहाँ पे एक और फॉर्मूला लगाऊं, यहाँ पे नंबर फ्रॉम डॉट लगाता हूँ, नंबर फ्रॉम टेक्स्ट। अब नंबर फ्रॉम टेक्स्ट करके एंटर प्रेस करता हूँ तो आप देखेंगे ये भी सेम वर्क किया कि नंबर को टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया। आप देख सकते हैं कि इस टेक्स्ट को नंबर में कन्वर्ट कर दिया। तो नंबर फ्रॉम भी और नंबर टू टेक्स्ट भी इसी चीज का यूज करता है। अब बात करते हैं परसेंटेज की। अब इसमें क्या है कि मेरा परसेंटेज नहीं है। अब यहाँ पे एक चीज और करते हैं कि हम यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज कैलकुलेट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने MRP हमारा 62 है, 98 है। अब मान लीजिए कि ये सारा हमारा 100 रुपीज़ में परचेज किया हुआ है, तो 100 रुपीज़ के हिसाब से क्या परसेंटेज प्रॉफिट आना चाहिए। तो मैथमेटिक्स कहता है कि buy minus sale minus buy, sale minus buy divide by buy. तो हम ब्रैकेट में हम करते हैं यहाँ पे मान लीजिए यहाँ पे हमने लिया MRP और मैंने बोला कि 50 रुपीज़ में हम खरीदा है और इसको डिवाइड बाई हम 50 कर देते हैं और यहाँ पे जस्ट ओके कीजिए। ओके करते ही ये डेसिमल में आ गया, बट मुझे डेसिमल नहीं, इसको परसेंटेज में करना था। हालांकि यहाँ आपके पास नंबर का फॉर्मेट है जहाँ पे हम फॉर्मेट वगैरह कर सकते हैं, बट यहाँ पे ऑप्शन नहीं है। मतलब कि इसको परसेंटेज में कन्वर्ट करना है और परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए हमें यहाँ पे फॉर्मेट नहीं मिल रहा है क्योंकि ये टेक्स्ट वगैरह का है। इसमें अगर मैं क्लिक करता हूँ तो परसेंटेज मिलता है, तो मैं परसेंटेज में कन्वर्ट कर सकता हूँ। लेकिन अगर मुझे फॉर्मूले के जरिए परसेंटेज में कन्वर्ट करना हो तो कैसे करेंगे? तो चलिए ऐड कॉलम में आते हैं, हम यहाँ पे परसेंटेज फ्रॉम करते हैं।
तो यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे PER percentage from, और यहाँ हमने अपना परसेंटेज दे दिया and just press the OK। ये देखिए, अब बोले सर परसेंटेज फ्रॉम में तो वही आ रहा है, ये तो दिख नहीं रहा है। तो यहाँ से जब हम फॉर्मेट चेंज करते हैं परसेंटेज, तो परसेंटेज में शो करता है, बट अगर ये टेक्स्ट में हुआ या कोई और फॉर्मेट में हुआ तो परसेंटेज में कन्वर्ट कर देता है, सिंपल सा। अब परसेंटेज की बात तो हो गई, अब हम बात करते हैं वैल्यू को राउंड करने का। तो नंबर फॉर्मेट में हमारे पास राउंड के भी ऑप्शन होते हैं। तो सबसे पहला आता है नंबर राउंड। नंबर राउंड जैसे Excel में होते हैं ना formula round, round up and round down, ऐसे आपके Power Query के अंदर भी मिलेगा। लेकिन उसको लगाने का तरीका है कि आप यहाँ पे लिखेंगे नंबर और यहाँ पे जाके आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा कि नंबर राउंड। नंबर राउंड में मैं गया और मैंने अपना डेसिमल सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे बताना पड़ेगा कितना डिजिट। तो मैंने जैसे 0 कर दिया, मतलब कि डेसिमल को रिमूव कर देगा। 1 करूंगा तो ये 1 डेसिमल प्लेसेस, 2 करूंगा 2 डेसिमल प्लेसेस राउंड में आएंगे, मतलब कि नियरेस्ट आएंगे। 50 से ऊपर गया, 5 से ऊपर गया तो आपका 50 या 5 से ऊपर जाएगा तो आपका नेक्स्ट वैल्यू दिखाएगा, नीचे आया तो प्रीवियस वैल्यू दिखाएगा। तो ये राउंड का यूज होता है। राउंड में ही हमारे पास आते हैं राउंड डाउन। राउंड डाउन हमेशा, जैसे यहाँ पे देखिए 62.36 है तो 62 दिखाया, 83 6 है, 63 है तो यहाँ पे देखिए 26 दिखा दिया, मतलब कि अप में चला गया। तो नियरेस्ट होता है राउंड डाउन। लेकिन अगर हम इसी में कस्टम में जाते हैं और राउंड डाउन लगाते हैं RD, तो यहाँ पे नंबर लिखने का तरीका है नंबर, और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है राउंड डाउन, राउंड डाउन, और राउंड डाउन में मैंने सेलेक्ट कर लिया अपना फॉर्मूला, MRP को सेलेक्ट कर लेता हूँ या टोटल सेलेक्ट कर लिया और कॉमा 0 कर देता हूँ। तो ये हमेशा डाउन में, अगर मान लीजिए कि 26.99 भी हुआ फिर भी वो 26 ही दिखाएगा, 27 नहीं दिखाएगा अगर हम राउंड डाउन यूज करते हैं। लेकिन इसी में एक फॉर्मूला होता है राउंड अप का। जब आप राउंड अप का फॉर्मूला लगाते हैं तो ये हमेशा अप में दिखाता है। तो कैसे लगाएंगे, तो नंबर फॉर्मूले के अंदर जाएंगे, सेलेक्ट करेंगे आप राउंड अप, और इस राउंड अप में सेलेक्ट करेंगे अपनी MRP total जो सेलेक्ट करना है एंड कॉमा। तो राउंड अप क्या करता है, हमेशा अपर की, जैसे कि अगर 26.01 हुआ फिर भी वो 27 दिखाएगा, न कि 26। तो तीन फॉर्मूले होते हैं राउंड के, राउंड डाउन, राउंड अप और Round down, round up and round, normal round के फॉर्मूले। तो कन्वर्जेंस फॉर्मूले के बारे में हमने बात कर ली। अगली वीडियो में हम बात करेंगे ऑपरेशंस, नंबर फॉर्मेटिंग में जो ऑपरेशंस होते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।